सो गाइज़ हम पहुंच चुके हैं गाज़ियाबाद के एक नेल स्टूडियो में, जो कि मुझे बाहर का व्यू इतना ज़्यादा अच्छा लगा। लाइक मैं सोच रही थी यहाँ पर और दो चार वीडियोस बना लूँ, लेकिन यार ऐसा मुझे अच्छा नहीं लगता कि बाहर मैं वीडियोस बनाऊँ। बट या मैंने जैसा ये बाहर का व्यू देखा गाइस, ओ my God, आपको भी बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा होगा। लेकिन धूप इतनी ज़्यादा थी कि धूप में मतलब देखने में और ऐसे कैमरे में देखने में थोड़ा सा लाइक डिफरेंट आ जाता है, लेकिन हाँ व्यू बहुत ज़्यादा अच्छा था। एंड गाइस ये जो जगह थी मुझे वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। एंड गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं गाज़ियाबाद में ये है नेल स्टूडियो, जो कि काफ़ी अच्छा है बाहर से भी। और जैसे ही मैं एंटर करती हूँ यहाँ पर मुझे देखने को मिलता है कुछ ऐसा व्यू। एंड गाइस ये जो वर्कर्स हैं ये भी बहुत ही ज़्यादा लाइक लाइक एक होता है ना कि अच्छे होते हैं, चीज़ों को सुनते हैं, समझते हैं, तब उसके बाद में आपको रिप्लाई करते हैं और सही चीज़ें ही सजेस्ट करते हैं। तो ये इन्होंने मुझे अच्छे से लाइक डिस्कशन करने के बाद में अच्छा एक सजेशन दिया कि मुझे कैसे Nails कराने चाहिए, कैसा वर्क कराना चाहिए। लेकिन मैं अपने Nails सोच के गई थी, इन्होंने मुझे काफ़ी सारे डिज़ाइन दिखाए, लेकिन मुझे ज़्यादा अच्छे नहीं लगे, क्योंकि मैं अपने मन में सोच कर गई थी कि नहीं यार मुझे ज़्यादा मतलब हैवी Nails नहीं चाहिए, मुझे लाइट चाहिए, लेकिन हाँ लॉन्ग चाहिए। सो गाइज जैसे ही मैंने Nails को यहाँ पर देखा तो इनमें से मुझे कोई भी अच्छे नहीं लगे। मैंने इनको बोला कि नहीं भाई मुझे हैवी नहीं, मुझे लाइट चाहिए। तो मैंने इनको बोला कि मैंने आपको तीन चार पिक सेंड किए हैं, आप उनमें से ही कर दीजिए। तो इन्होंने बोला कि नहीं वो आपने शायद ऑनर को सेंड की होंगी, हमें नहीं पता, आप हमें दिखा दीजिए। तो मैंने इनको फिर अपने फ़ोन में दिखाई, इन्होंने अभी अपने फ़ोन में दिखाई मुझे कुछ पिक्स, लेकिन मुझे पसंद नहीं आई। फिर मैंने अपने फ़ोन में दिखाई एंड मैंने इनको दिखाने के बाद बोला कि नहीं मुझे यही वाला ही डिज़ाइन चाहिए। सो या सो इन्होंने गाइज मुझे अभी आप देख लो यहाँ पर ये कैसे बफरिंग वगैरह कर रहे हैं। पहले Nails को अच्छे से बफरिंग करेंगे, बहुत ही ज़्यादा लाइक ऐसा कर देंगे कि ये बहुत ही ज़्यादा लाइक उखड़ा उखड़ा सा Nails हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं लगेगा आपको टच करने पर। सो, अच्छे से बफरिंग वगैरह करते हैं। और इन्होंने एक और चीज़ की कि यार इन्होंने क्यूटिकल्स रिमूव नहीं किए। फिर मैंने इनको बोला कि नहीं यार आप क्यूटिकल्स को रिमूव करो और उसके बाद ही नेल टिप को इस पर ऐड ऑन करना। तो इन्होंने नेल टिप मुझे दिखाई कि कितना साइज़ रखना है आपको Nails का, कितना कैसे। सो उसके बाद ही इन्होंने चिपकाया नेल को, ठीक है। हर Nails आपको ऐसे ही मिलेंगे, ये जो लोकल Nails होते हैं वाइट वाले, यही आपको, यही क्वालिटी यही हर जगह मिलती है आपको। और नेल ग्लू भी सेम ही होती है। तो ऐसा नहीं है कि आप कहीं अच्छे वाले किसी बड़े सैलून में जाने की सोच रहे हैं और कि नहीं वहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, ऐसा कुछ नहीं है। उस बारे में भी अभी आपको मैं बताऊँगी। सो गाइज़ अभी आप देख सकते हैं ये नेल टिप को बता रहे हैं, मतलब लगा रहे हैं। तो मैं अब आपको बता देती हूँ कि इन्होंने मुझे तीन चार ऐसे नेल एक्सटेंशन कौन कौन से बताए जो कि आपको क-, मतलब कराने चाहिए या नहीं कराने चाहिए, कराने चाहिए तो क्यों और नहीं कराने चाहिए तो क्यों नहीं, ठीक है। सो गाइज़ इन्होंने मुझे सजेस्ट किए जेल, Acrylic और चीप वाले। चीप वाले पाँच सौ रुपये, Acrylic वाले I think तेरह सौ रुपये और जो जेल वाले वो आठ सौ रुपये। अब आप बोलेंगे यार जेल वाले तो हर जगह महंगे होते हैं, लेकिन नहीं गाइस हर जगह की अलग बात हो जाती है। लेकिन उन्होंने जेल वाले जो Nails हैं वो इसलिए सस्ते रखे हुए हैं क्योंकि सबको पता होता है कि सबको क्वालिटी अच्छी चाहिए होती है, ना कि पैसे देखते हैं लोग। जब ऐसी चीज़ें कराते हैं तो हम ज़्यादा क्वालिटी पे फोकस करते हैं, ना कि पैसों पर, ठीक है। अगर हम ऐसी जगहों पर पैसे को मतलब इम्पोर्टेंस देंगे, इम्पोर्टेंस देनी चाहिए, लेकिन हम कुछ ऐसी जगह हो जाती हैं, if you understand, सो या तो मैंने यहाँ पर बोला कि नहीं आप क्वालिटी वाइज मुझे बताइए, तो उन्होंने बोला कि आप एक्रेलिक कराइए, क्योंकि अगर आप थोड़ा बहुत भी वर्क करते हो और अब अगर आपके Nails जो हैं कहीं पर भी लाइक उलझ जाते हैं, बाल आ, मतलब कंघी करते हुए, कॉम करते हुए, या फिर आप थोड़े बहुत भी कपड़े धुलती हैं या फिर आप थोड़ा बहुत भी घर का काम करती हैं, तो अगर उसमें आपके Nails थोड़े से भी क्रैक हो जाते हैं तो गाइज़ वो फिर बिल्कुल ही ख़राब हो जाते हैं। देखो ठीक है, एक nail निकला और वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा फिर आपका पूरा हाथ। तो इसलिए इन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि लॉन्ग स्टे करते हैं और साथ ही साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होती है इनकी Nails के साथ में। ये आपको एक्चुअल भी दिखेंगे। मैंने बोला कि नहीं यार एक्चुअल नहीं दिखते हैं, ये थोड़ा सा लाइक उठे हुए दिखेंगे या फिर थोड़ा सा लाइक ऐसे लगेंगे कि नहीं यार ये Fake nails है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है गाइस। अगर आप अच्छी जगह से करा कराते हो तो ऑब्वियसली आपको रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा मिलता है, ठीक है। सो गाइज़ मैंने इसलिए एक्रेलिक जो Acrylic nails होते हैं वो चूज़ किए। एंड गाइज़ इन्होंने फिर उसको लगाने के बाद देखो टिप लगाने के बाद में इन्होंने अच्छे से बफरिंग की जिससे कि उठे हुए ना लगे, रियल लगे बिल्कुल। ये ऐसा घिस देते हैं कि आप एक अगर आप टच करोगे ना तो आपको ऐसा लगेगा कि यार अभी ना निकल जाए ये Nails, ठीक है, ऐसे लगता है, बिल्कुल ही पत्ता सा लगने लगता है। एंड अच्छे से ये बफरिंग वगैरह कर रहे हैं। बफरिंग करने के बाद में गाइस मैं आपको एक ऐसा प्रोसीजर भी बताती जा रही हूँ कि आप अगर आप चाहो तो घर पर भी कर सकते हो। पहले बफरिंग करनी है अपने Nails को, थोड़ा सा उखड़ा उखड़ा करना है, उसके बाद में लगाने हैं आपको नेल टिप, लोकल मार्केट से लाके लगा सकते हो। उसके बाद में एक आता है पाउडर जो कि होता है लाइक Acrylic nail वाला या फिर जेल वाला, दोनों में से कोई भी एक पाउडर ले लेना। उसके साथ में जो इसके साथ में ऐड ऑन करने के लिए जिससे कि अच्छे से स्ट्रॉन्ग Nails हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, इसमें ग्लू मिलानी पड़ती है, लिक्विड होता है इसका ही। एंड उसको मिलाने के बाद में आपको जो ये फेक टिप होती है इन पर लगाना होता है और अच्छे से Nail paint की तरह पूरे पर लगाना होता है। उसके बाद फिर उसको सुखाने के बाद आपको घिसना होता है, ठीक है। वही वर्क ही अभी कर रहे हैं। तो अगर मैं चाहूँगी तो मैं अगर मतलब आगे कभी आपको करके दिखाऊंगी किसी वीडियो में कि ये कैसे होता है घर पर प्रोसीजर। सो या तो मैं अब आपको बता देती हूँ जेल वाले Nails के बारे में। तो गाइस जो Gel nails होते हैं वो इस टाइप के होते हैं कि अगर आप देखो थोड़ा सा भी कुछ भी काम नहीं कर रहे हो ना, मतलब ज़्यादा ना ही स्किन केयर करते हो, स्किन केयर देखो बात अलग हो जाती है कि आपको थोड़ा लोशन वगैरह लगाना है या लाइक इस टाइप की जो स्किन केयर होती है वो थोड़ी सी अलग हो जाती है। लेकिन जब आप उपटन्स वगैरह लगाते हो, पैक वगैरह लगाते हो, तो उनके साथ में थोड़ी सी डिफ़िकल्टीज आ जाती हैं, ठीक है, उनको रिमूव करने के लिए, उनको अप्लाई करने के लिए। एंड या सो यही सारी चीज़ें मतलब ध्यान में रखते हुए जेल थोड़े से लाइक डिफ़िकल्ट वे में आ जाते हैं। एंड जेल के साथ में एक और चीज़ होती है कि आप उनके साथ में ना ही ज़्यादा पानी का काम कर सकते हैं और ना ही ज़्यादा आप इनको मतलब कुछ भी इनसे होल्ड ऑन कर सकते हैं। तो या अगर आप थोड़ा सा भी पानी का काम करते हैं या फिर आपको लॉन्ग स्टे चाहिए या फिर थोड़े से स्ट्रॉन्ग Nails चाहिए तो आप एक्रेलिक चूज़ कर सकते हो, ठीक है। मुझे जेल से ज़्यादा एक्रेलिक अच्छा लगता है। हर जगह आपको जेल महंगा मिलेगा, लेकिन मुझे गाज़ियाबाद में एक ये ऐसा सैलून है जहाँ पर जेल सस्ता मिला और एक्रेलिक महंगा मिला, फिर भी मैंने एक्रेलिक को चूज़ किया। एंड गाइस अच्छे से ये देख लीजिए अभी कैसे ये वाली जो मैंने आपको बताया एक्रेलिक पाउडर में एक ग्लू मिला के ये ऐसे Nail paint की तरह ही अप्लाई करते हैं, उसको फिर सुखाते हैं, सुखाने के बाद उसको फिर घिसते हैं और बिल्कुल पत्ते की तरह कर देते हैं, ठीक है। वही ये प्रोसीजर चल रहा है। एंड या सो जेल का भी मैंने आपको बता दिया कि कौन सा ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। सेलिब्रिटीज़ के लिए अगर मैं बात करूँ तो उनके लिए तो देखो किसी के लिए जेल अच्छा होगा और किसी के लिए एक्रेलिक। जेल इसलिए अच्छा हुआ क्योंकि वो ज़्यादा वर्क नहीं करते हैं आई थिंक. एंड अब उनका भी ये होता है कि यार वो कुछ चीज़ें तो अपने आप ही करते हैं, लाइक अगर वो शूटिंग वगैरह भी कर रहे हैं उसमें भी उनको कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ें होती हैं कि उनको Nails का हैंड्स का वर्क करना पड़ता है, ठीक है। अब ये तो है नहीं कि हमेशा वो खड़े ही रहते हैं, ठीक है, तो ऐसा नहीं है, हर किसी को मतलब एक ऐसा चीज़ चाहिए होती है जो अच्छा वर्क करे, क्वालिटी वाइज अच्छी हो और साथ ही साथ कॉस्ट भी अच्छी हो, ठीक है। कॉस्ट अच्छी होने का मतलब है कि अगर आप कॉस्ट अच्छी मतलब दे रहे हो तो आपको चीज़ें भी अच्छी ही मिलें, ठीक है। तो इसलिए मैंने Acrylic nail चूज़ किए एंड एक्रेलिक मैंने लगवाए और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। एंड मैंने इनको जो डिज़ाइन है वो मैंने अपना दिखाया इनको, इन्होंने सेम वैसे ही किया as it is. And guys यहाँ पर ये अभी बफरिंग इनका काम चला है। सबसे ज़्यादा जो वर्क होता है इनका बफरिंग का होता है गाइज़। इन्होंने मुझे बोला कि एक घंटे में आपका वर्क हो जाएगा, लेकिन गाइज़ एक घंटे में तो नहीं, लेकिन हाँ तीन घंटे में हो गया, वो भी दो बंदे लगने के साथ में, ठीक है। अगर मतलब अकेला एक पर्सन करता ना तो मतलब कि पाँच छः घंटे तो आप मान के चलो, ठीक है। तो जब भी आप सैलून जा रहे हो ना Nails के लिए तो ये सोच कर मत जाना कि एक घंटा बोला है तो एक घंटे में हो जाएंगे, आपके आराम से दो तीन घंटे लग जाएंगे। कितने भी हल्के से हल्के nail आप करा लो, दो तीन घंटे तो भैया आपके लगने ही लगने हैं, ठीक है। तो या अब देख लीजिए कुछ इस टाइप से मैंने इनको कराया। अब हाँ मैं आपको बता देती हूँ चीप वाले, चीप वाले Nails वो होते हैं जो आप लाके कोई भी टिप्स को किसी भी कलर की दुकान से टिप लेके आओ, Fake nails लेके आओ और ग्लू से उनको ऐड ऑन कर लो, वो आपके चार पाँच घंटे चल जाते हैं, ठीक है। तो एक वो सबसे सस्ते होते हैं। एक और होते हैं लेकिन उन्होंने बताया कि वो आपको यहाँ तो क्या पूरे गाज़ियाबाद में नहीं आ, किसी भी सैलून पर देखने को मिलेंगे। अब मुझे लगा कि यार क्यों नहीं, तो उन्होंने बताया कि वो एक ऐसा वो वर्क होता है, ऐसा nail extension होता है जो कि मतलब हर कोई नहीं कराता, हर कोई प्रीफर नहीं करता कराना, क्योंकि वो इतने लाइट होते हैं, इतने मतलब इतने हल्के nail होते हैं कि अगर आप थोड़ा सा भी कुछ भी एक ग्लास भी ऐसे उठा रहे हो ना उससे तो वो निकल जाएगा, तो उससे तो अच्छा नहीं है और वो ज़्यादा स्टे भी नहीं करते हैं। इन्होंने बताया कि नहीं यार वो है ना बाहर की कंट्रीज़ में ज़्यादा चलते हैं। सो ओके, मैंने पहले कराया नहीं तो मुझे इसके बारे में देखो ज़्यादा पता नहीं है।
लेकिन हाँ मैंने Acrylic कराया, मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी। एंड या सो अभी इनकी बफरिंग ही चल रही है। एंड गाइस मेरे Nails मुझे देखने में काफ़ी सही लग रहे थे, जैसी कॉस्ट मतलब ली उसके अकॉर्डिंग मुझे काफ़ी अच्छे लगे, ठीक है। लेकिन हाँ टाइम बहुत ज़्यादा लगा है इन्होंने, पता नहीं क्यों इतना टाइम लगा। लेकिन हाँ ये बैठे तो नहीं थे, वो तो मुझे भी पता है कि हाँ अपना वर्क ही कर रहे थे। अगर इनको भी जल्दी जल्दी करना होता और मैं भी जल्दी जल्दी मचा देती तो फिर तो वर्क अच्छा होता ही नहीं। तो जब भी आपको सलून जाना हो तो हमेशा टाइम लेकर ही जाएँ, ठीक है। पैसे देने जा रहे हो टाइम भी लेकर जाओ साथ ही साथ, ठीक है। सो या मैं अभी अपने Nails को देख रही हूँ, मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे हैं देखने में। अब मैंने इनको कलर बताया, इन्होंने पहले बेस कोट लगाया, बहुत ही लाइट शेड का एक पिंक शेड है, ठीक है। एंड न्यूड शेड लगा के उसके बाद मैंने थोड़ा सा फ्रेंच Nails जो मैंने डिज़ाइन बताया था इनको, उसकी इन्होंने कलर चूज़ करा है। मैंने पाँच मतलब पाँच फिंगर्स के अकॉर्डिंग पाँच ही nail मैंने मतलब कलर यूज़ चूज़ किए। एंड जैसे कि नियॉन ग्रीन है और ब्राउन है और येलो है, ब्लू है एंड एक और कलर है I think yellow, नहीं येलो मैंने आपको बता दिया, आप देख लो यार जो भी है। सो या मुझे ये काफ़ी अच्छे कलर लगे। मैंने ना आगे जैसे फ्रेंच में होती है जो बिल्कुल ही nail की टिप होती है उन पर आगे आगे जो एक डिज़ाइन बन जाता है, अभी आपको आगे देखने को मिलेगा। एंड ये वाले जो फ्रेंच nail होते हैं ये ऐसे होते हैं कि आप इनको ट्रेडिशनल के साथ में भी कैरी कर सकते हैं और अगर आप वेस्टर्न वियर कर रहे हो उसके साथ भी अच्छे से चलेंगे। एंड अगर आप नॉर्मल भी मतलब कॉलेज गोइंग है, ऑफिस गोइंग है, तो भी आप इन्हें एक्चुअली में मतलब ईजिली कैरी कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने उसी के अकॉर्डिंग ये करा है। एंड गाइज उसके बाद इन्होंने इनको अच्छे से सुखाने के बाद में फिर मुझे सजेस्ट किया कि आप किसी एक फिंगर पर है ना एक डिज़ाइन बनवा लो जिससे कि ये लाइट भी नहीं लगेगा ये वाला आपका एक्सटेंशन और ना ही ज़्यादा हैवी में आएगा, ठीक है। क्योंकि मैंने इनको पहले ही बताया कि मुझे हैवी नहीं चाहिए Nails, ठीक है। तो मैंने एक फिंगर पे ऐसे कुछ फ्लावर बनवाया। एंड गाइस इन्होंने मुझे पहले नहीं बताया कि ये कलरफुल भी बन सकता है। अगर आप कराने जा रहे हो nail extension तो हमेशा ध्यान रखना कि अगर आप किसी भी फिंगर पर फ्लावर वगैरह बनवा रहे हो तो वो किसी भी कलर का आप बनवा सकते हो, ठीक है। इन्होंने तो भाई वाइट बना दिया, लेकिन मुझे वाइट भी अच्छा लगा क्योंकि मैंने एकदम नियॉन शेड्स ही लिए थे, बहुत ही ज़्यादा लाइट कलर्स मैंने चूज़ किए थे, उसके अकॉर्डिंग मुझे वाइट अच्छा लगा। इन्होंने ये फ्लावर बना के इस पर दो स्टोन लाइक गोल्डन लगाए और दो ही वाइट लगाए, ठीक है। एंड या सो मुझे काफ़ी अच्छा डिज़ाइन लगा। मैंने एक फिंगर जो रिंग फिंगर होती है उस पर मैंने डिज़ाइन बनवाया, दूसरे हाथ पे मैंने जो थंब के पास वाली फर्स्ट फिंगर होती है उस पर मैंने डिज़ाइन बनवाया। सो, मुझे तो देखो ये डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगा। पूरा ये मुझे पड़ा है गाइज I think nineteen hundred rupees का इन्होंने मुझे बताया।
ये पूरा जितना भी मैंने तामझाम कराया ये नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ का मुझे पड़ा एंड मुझे काफ़ी अच्छा लगा। I am satisfied with this work and guys सच में अगर आपको अगर मतलब आप हमेशा सलून ना देखें ना, चीज़ों की क्वालिटी को देखें कि वो कैसे आपको चीज़ें बता रहे हैं, कैसे समझा रहे हैं और क्या सजेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि अगर आप किसी महंगे ही सलून में जाओ और वहाँ से कराओ तो आपको अच्छा वर्क मिले, ऐसा ज़रूरी नहीं है। लेकिन हाँ, ये वर्क आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताना, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। So thanks for watching this video and be safe guys, and comment करके बता देना कैसा लगा आपको ये वाला वर्क। एंड नेक्स्ट वीडियो में क्या देखना पसंद करेंगे वो भी प्लीज़ कमेंट करके बता बता दीजिए। सो या थैंक यू.